हेलो स्टूडेंट्स, complex number से हमारा अगला क्वेश्चन है। If points having F x's z minus iota z and one are collinear then z lies on. ये हमारे पास चार ऑप्शंस दे रखे हैं। इस क्वेश्चन का मतलब क्या है? मतलब ये है कि ये जो तीनों पॉइंट्स है ना, एक लाइन पर लाई कर रहे हैं, ये हमसे कहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम पहले एक लाइन ड्रॉ करते हैं, उस लाइन को लेकर हम समझते हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे इसको। ये देखिए, ये एक लाइन हमने ड्रॉ कर ली, इसमें ये एक है z, एक है माइनस आयोटा z और एक है वन। क्योंकि ऑलरेडी इन्होंने कहा है कि ये collinear पॉइंट है, तो ऑब्वियसली इसका एरिया कितना होगा, ज़ीरो होगा। तो अब इसका एरिया कैसे निकाल देंगे? तो इसका एरिया निकालने का तरीका ये होता है, डिटर्मिनेंट सबसे पहले z के लिए करेंगे, z z बार वन। अब इसके लिए करेंगे माइनस आयोटा z, ये हो जाएगा। अब इसमें अगर बार लिखेंगे तो ये तो हो जाएगा z बार और माइनस आयोटा का हो जाता है आयोटा, तो ये हो जाएगा आयोटा z बार और वन, और तीसरा है वन, तो इसके लिए वन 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 होगा। तो ये हमारे पास एरिया, अगर तीन पॉइंट्स लाइन, मतलब तीन पॉइंट्स आपके collinear हैं तो उसका एरिया ज़ीरो होगा, उसको इस तरीके से हम रिप्रेजेंट करते हैं इक्वल टू ज़ीरो। ये एरिया निकालने का तरीका है हमारे पास, ठीक हो गया। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। जैसे आप डिटरमिनेंट सॉल्व करते हैं आप वैसे ही सॉल्व कर लेते हैं। इसमें से इसको माइनस करो तो ये z माइनस z बार हो गया, इसमें से इसको माइनस करो ये z बार माइनस वन हो गया और ये वन ही रह दिया। ऐसे ही इसको भी कर लो, इसमें से इसको माइनस किया तो minus iota z plus z bar हो जाएगा, इसमें से इसको माइनस करें तो ये हो जाएगा iota z bar minus one और ये वन, इसमें से इसको माइनस किया ज़ीरो, इसमें से इसको माइनस किया ज़ीरो और ये वन, ठीक है। ये आपने मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट पढ़ा होगा, तो डिटरमिनेंट टॉपिक में हम किस तरीके से कॉलम वाइज सब्ट्रैक्ट करते हैं वो आपने समझा होगा। अब इन दोनों के लिए अगर हम सॉल्व करें तो आंसर ज़ीरो आएगा, तो हमें इसके लिए सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए हम क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करेंगे, इससे इसको मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करके देखते हैं क्या आता है। तो हो जाएगा z minus z bar multiply iota z bar minus one minus, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है तो ऑलरेडी इसके पास माइनस है तो ये प्लस कर लेते हैं, iota z plus z bar और z bar minus one equal to zero. अब इसको हम सॉल्व करते हैं और सॉल्व करके देखते हैं क्या कंडीशन यहाँ पर आ रही है, है ना। तो z को पहले आयोटा z बार से करूँगा तो ये हो जाएगा z z bar iota, z को माइनस वन से करूँगा तो माइनस z, इसको इससे करूँगा तो ये हो जाएगा minus iota z bar square, इसको इससे करूँगा तो प्लस z बार।
यहाँ पर भी ऐसे z को z बार से करूँगा फिर आयोटा लगा दूंगा तो आयोटा z z बार, फिर z को माइनस वन से करूँगा तो आयोटा लगा दूंगा तो minus iota z, z bar को z बार से मल्टीप्लाई करूँगा आयोटा लगा दूंगा तो प्लस आयोटा z बार का स्क्वायर, आयो और z बार को माइनस वन से करूँगा आयोटा लगा दूंगा तो हो जाएगा minus iota z bar equal to zero. ये आप मल्टीप्लाई करके खुद भी देख सकते हो। अब देखते हैं यहाँ पर कौन कौन सी टर्म्स कैंसिल आउट हो रही हैं। आप यहाँ पर देखें तो ये टर्म और ये टर्म कैंसिल आउट हो जा रही है यहाँ पर, ठीक है। और इसके अलावा और कोई टर्म यहाँ पर कैंसिल आउट हो रही है। यहाँ पर देखो ये लिखा है z z bar iota plus iota z z bar, तो ये हो जाएगा two iota z z bar, ठीक हो गया, यहाँ तक हो गया हमारे पास। अब इसको आगे देखते हैं, और ये तो सॉल्व कर लिया हमने। ये है माइनस जेड, ये है प्लस जेड बार, ये है माइनस आयोटा जेड, तो इन दोनों में से मैं z माइनस जेड कॉमन निकाल लेता हूँ तो वन प्लस आयोटा हो जाएगा, और z bar minus iota z bar में से मैं z माइनस z बार बाहर निकाल लेता हूँ तो ये हो जाएगा iota minus one equal to zero. इसको चाहो तो आप आयोटा प्लस वन उस हिसाब से भी लिख सकते हो। हमारे पास ये टर्म कुछ इस तरीके से आई। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमारे पास z z बार के पास जो टू आयोटा है उसको सबसे डिवाइड कर देते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा z z बार माइनस ये z over two one plus iota over iota, मैंने कुछ ऐसे लिख लिया, ठीक है। यहाँ पर z bar over two iota minus one over iota, कुछ ऐसे लिख लिया, ठीक है। इसको ज़रा सॉल्व करते हैं। z z बार को एज इट इज़ कॉपी कर देंगे हम, माइनस जेड ओवर टू, तो यहाँ पर ये देखो वन ओवर आयोटा होता है माइनस आयोटा और आयोटा ओवर आयोटा होता है वन, तो ये हो जाएगा वन माइनस आयोटा, ठीक हो गया, minus z bar over two, iota over iota होता है वन और वन ओवर आयोटा होता है आपके पास क्या, वो होता है माइनस आयोटा, और पहले से माइनस है तो ये जाएगा plus iota equal to zero, ठीक हो गया। अब आपको यहाँ पर जो ये टर्म दिखाई दे रही है ना, ये जो इक्वेशन दिखाई दे रही है, वैसे तो ये इक्वेशन सर्कल की इक्वेशन को रिप्रेजेंट करती है, लेकिन अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप क्या कर सकते हो, z की जगह x plus iota y put करो, z बार की जगह x minus iota y put करो हर जगह, और सॉल्व करके देखो आपको एक सर्कल की इक्वेशन ही दिखाई देगी। अच्छा, complex number में जो सर्कल की इक्वेशन होती है हम उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, z z bar minus z a bar minus z bar a minus b equal to zero, कुछ इस तरीके से हमारा रिप्रेजेंटेशन होती है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो, अगर मैं इसको ए बोलूँ, ए बार बोलूँ, तो फिर ये ए हो जाएगा हमारा, क्योंकि इसका इस पर अगर इसका बार लगाओगे तो ऐसा कुछ बनता है। तो ये हमारे पास एक सर्कल की इक्वेशन आ जाती है। तो हमारे पास जो ये ऑप्शन है ना, इस ऑप्शन में हमारा जो बी ऑप्शन है ये करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरीके से हमारे सोल्यूशन भी यहाँ पर क्या हो जा रहा है, कंप्लीट हो जाता है। तो बच्चों वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.